जैसे यारा मित्रू, जब भी हमें भै लगता है तो हम मेंसे अधिकतर लोग हनुमान चालीसा का पाठ आरम कर देते हैं, जिन्हें पूरा चालीसा नहीं भी कंठस्त है, वो भी एक चौपाई तो अवेशज अपने लगते हैं, भूत पिशाच निकट नहीं आवें, महावीर जब नाम सुनावें, मित्र भै के समय हनुमान चालीसा का इसमरण आने के पीछे का सबसे वड़ा कारण है विश्वास, अखंड विश्वास की यदि हम पाठ करेंगे, तो हनुमान जी स्वयम आकर हमारी रक्षा करेंगे, और ये विश्वास बिलकुल सत्य है, मेरे एक गर मित्र एरिक्षा ड्राइवर है, सुबह सुबह घर से निकल जाता है, और दिन भर घुमते घुमते रात को ठक कर घर पे आता है, यही उसकी दिन चर रहा है, हर दिन की तरहें उस दिन भी वो अपनी एरिक्षा लेकर घर से निकल गया था, पर जैसे हर दिन रात आठ बचे तक वो घर वापसा जाता था उस दिन नहीं आया घरवालों को लगा कि शायद काम के सिलसिले में दूर चला गया होगा यह ट्रैफिक में कहीं फस गया होगा पर समय बीता गया रात के नौ बच गए पर वो नहीं आया साथी उसका फोन भी नहीं लग रहा था नेटवर्क कवर ज़ेशना शुरू किया कि शायद किसी को पता हो किसी ने उसे देखा हो या फिर वो किसी को कुछ बता कर कहीं गया हो पर सब व्यर्थ रहा कुछ भी पता नहीं चला समय तेजी से भाग रहा था घड़ी में दस बजने को थे अब सभी ने ये तैंक किया कि वो सभी और आसपडूसी जो है वो सब मिल कर उन जगहों पर जा जा कर पता करेंगे वहाँ पर ढूंडेंगे जहांपर वो अकसर काम के सिलसले में आता जाता रहता था सबھی निकलने की तयारी ही कर रहे थे कि फोन की घंटी बजी ये फोन उसी का था उसकी माने दोड़ कर फोन उठाया जैसे ही फोन उठाया तो उधर से उसके जोड़ जोड़ से रोने की आवाजें आ रही थी और कापती हुई आवाज में वो कह रहा था कि मुझे बचा लो, मुझे बचा लो घरवालों के कई बार पूछने पर उसने बताया कि आखिर वो इस समय है कहाँ उसकी लोकेशन क्या है जैसे ही पता चला कि वो कहाँ है सभी लोग उसे लाने के लिए निकल पड़े किसी को कुछ नहीं पता था कि उसके साथ हुआ क्या है बस इतना पता था कि वो मुसीबत में है और इस समय कहाँ पर है जब सभी उसके पास पहुँचे तो क्या देखते हैं वो लोग कि वो ड्राइवर सीट पर बैठे जोड जोड से रोते हुए ललखाती आवाज में जैहनुमान जैश्रे राम बोलता जा रहा था अपने चाचा और पापा सहित बाकी सभी को देखकर उसे थोड़ा साहस मिला सभी ने उसे चुप कर आया पानी पिलाया फिर उसे पूछने लगे कि आखिर हुआ क्या था वो ऐसी हालत में कैसे पहुचा और इस सून सान जगह पर वो कर क्या रहा है तो उसने बताना अरंभ किया उसने जो भी कहा वो सुन कर आप सब ही इस तब्द रह जाएंगे उसने बताया कि वो कभी भी रात में किसी सून सान सडक पर या सून सान गाउं में किसी को भी लेकर नहीं जाता है क्योंकि रात के समय में ग्रामीड शित्रों में दूर सून सान सडक को परचाना अच्छा नहीं माना जाता ये कहीं न कहीं खतरनाक रहता है लेकिन उस दिन किसी के बहुत ज्यादा कहने पर उनकी मदद करने के लिए वो उन्हें लेकर चला गया उन्होंने उसे वादा भी किया था कि वो उसे गाओं से बाहर सुरक्षित निकलवा देंगे किसी को साथ में उसके भीज देंगे इसी वादे पर भरोसा करके वो चला गया उसके वापस लोटते समय करीब 9 बच गये थे रात काफी हो जुकी थी और सबसे खतरनाक बात ये थे कि वो जिस गाओं में गया था उस गाओं का जो एरिया है और आसपास का पूरा शेतर ओजहा लोगों का था मतलब वो लोग जो जाड़ फुक करते हैं प्रीत आत्माओं को भगाते हैं इसलिए उस इलाके में तो रात होते ही सन्नाटा चा जाता है कोई भी आता जाता नहीं है मेरा दोस्त डरते हुए धीरे धीरे वापस जा रहा था हलाकि उसके साथ दो लोग थे जो उसे गाउं से बाहर चोड़ने के लिए साथ आ रहे थे लेकिन वो दुनों लोग काफी आगे चल रहे थे मेरा दोस्त पीछे पीछे था गाउं को पार करके जैसे ही वो में सड़क पर आया उसे महसूस हुआ कि उसके आसपास कुछ है पर वो बिना कुछ बूले ये रिक्षा की स्पीड बढ़ा कर चलने लगा फिर अचानक उसे एहसास हुआ कि स्पीड वो चाहें कितनी भी बढ़ाए पर रिक्षा धीरे ही चल रही है उसके स्पीड बढ़ाने का रिक्षा की स्पीड पर कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है वो कुछ समझ पाता उससे पहले ही उसके आसपास कुछ काले साइग घुमते हुए नजर आये उसे उन में से कुछ रिक्षा की पिछली सीट पर बैठ गए कुछ उसके आसपास उन में से एक उसकी गर्दन पर हाथ रखकर उसकी सांसे रोकने लगा मितरो यह सब इतना भयावा था इतना डरावना था कि वो बहुत खबरा गया उसके मुह से आवाज तक नहीं निकल पाई उसने बहुत कोशिश की कि वो उन दोनों लोगों को आवाज दे जो उससे थोड़ी दूर पे आगया आगय चाह रहे थे उसे छोड़ने के लिए आये थे लेकिन वो नहीं दे पाया उसके मुह से आवाज नहीं निकल पा रही थी वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर उसके साथ ये सब हो क्या रहा है उसके आसपास मन रहा है उसे जकड़े पड़े इन काले सायों के कारण उसका सरीर अंदर से जल रहा था अपने बचने का कोई उपाए ना पाकर उसे भगवान की आदाई वो मन ही मन हनुमान जी का ध्यान करने लगा हनुमान चालीसा की चौपाईया पढ़ने लगा ऐसा करते ही उसे कुछ पलों में थोड़ा सा आराम मिला अब उसने विश्वास के साथ पूरा जोर लगा कर अपने मूं से जैश्रीराम जैह हनुमान जी बोलना शुरू कर दिया धीरे धीरे वो काले साई पीछे हटने लगे लेकिन वो रुका नहीं वो लगातार जोर जोर से बोलता गया लगातार उसकी आँखों से आफू बह रहे थे उसे जो दर्द हो रहा था वो वही जान रहा था लेकिन वो फिर भी रुका नहीं बोलता गया बोलता गया कुछ द जालत देखी तो उसे पूछने लगे कि आखिर क्या हुआ है लेकिन वो इतना घबराया हुआ था उसके शरीर में शक्ति नहीं थी कि वो कुछ बता सके उसने किसी तरहें घर पर फोन लगाया और उसके बाद क्या हुआ वह आप लोग चानते ही हूँ उसके परिवार वाले उ को बच पाया आलने था ऐसे गाउं में जहां भटकती प्रेतात्माओं का डेरा हुँ वहां से आखिर कौन बच करने कल सकता है यह सत्य घटना इस बात का उधारण है कि हनुमान चालिसा में भगवान के नाम में कितनी अधिक शक्ति है कोई भी कभी भी पुकारे बस मन से श ठंड विश्वा सदा भना कर रखे जैजैस याराम जैहो प्रभु श्री हनुमान ची